निम्नलिखित में से कौन आलार कालाम का सही वर्णन करता है? आपके ऑप्शंस हैं, पहला बुद्ध का एक शिष्य, दूसरा एक बौद्ध भिक्षु, तीसरा बुद्ध के समय के राजा, चौथा बुद्ध के एक शिक्षक। आपका समय शुरू होता है अब।
Five, four, three, two, one.
आपका सही जवाब है चौथा, यानी कि बुद्ध के एक शिक्षक। जब बुद्ध एक सन्यासी थे तो वे आलार कालाम के अधीन अध्ययन करने गए, जो सुस्थापित धार्मिक शिक्षकों में से एक थे। बुद्ध ने उनसे ध्यान आदि जैसी कई सारी चीजें सीखी और अपनी शिक्षाओं में आलार कालाम की बराबरी की। आखिरकार जब आलार कालाम बुद्ध को और नहीं सिखा सके तो उन्होंने उनसे कहा, अब आप भी मेरे जैसे ही ज्ञानी हैं और अब यहीं रहें और मेरी जगह लें और मेरे साथ मेरे छात्रों को पढ़ाएं। आलार कालाम सांख्य दर्शन से संबंधित सर्वश्रेष्ठ आचार्य थे और अपनी आध्यात्मिक शक्तियों के लिए व्यापक रूप से जाने जाते थे। आलार कालाम की शिक्षाओं की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि उन्होंने किसी भी धार्मिक पाठ का पालन नहीं किया और वही सिखाया जो उन्होंने अपने अनुभवों के माध्यम से महसूस किया था। बाद में बुद्ध को पढ़ाने के कुछ वर्षों के बाद आलार कालाम को एहसास हुआ कि गौतम ने बहुत कुछ हासिल किया है और उन्होंने अब उतना ही ज्ञान प्राप्त कर लिया है, इसलिए उन्होंने अपने साथ केंद्र चलाने और छात्रों को पढ़ाने के लिए कहा। लेकिन बाद में आलार कालाम खुद ही सेंटर छोड़कर चले गए और गौतम बुद्ध अपनी आगे की शिक्षा के लिए उद्दक के पास गए। उद्दक एक ऋषि और ध्यान के शिक्षक थे और बौद्ध परंपरा के अनुसार वे गौतम बुद्ध के शिक्षकों में से एक के रूप में वर्णित हैं।